दिल्ली हाई कोर्ट ने अपने एक अहम फैसले में कहा है कि CBI जांच रिपोर्ट को RTI से छूट दी गई है। हाल ही में दिल्ली हाई कोर्ट ने ये फैसला सुनाया है कि CBI जांच रिपोर्ट को RTI से छूट दी गई है। केस का टाइटल है बृज मोहन वर्सेस केंद्रीय सूचना आयोग एंड अनदर केस और इस केस की सुनवाई जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद की बेंच कर रही थी। जस्टिस सुब्रमण्यम प्रसाद की बेंच केंद्रीय सूचना आयोग द्वारा याचिकाकर्ता के द्वारा दायर की गई अपील को खारिज करते हुए आदेश पारित करने पर विचार कर रही थी, जिसमें कि केंद्रीय लोक सूचना अधिकारी, वित्त मंत्रालय, आर्थिक मंत्रालयों के विभाग द्वारा पारित आदेश को बरकरार रखा गया था। इस मामले में याचिकाकर्ता भारतीय लेखा परीक्षा और लेखा सेवा का एक रिटायर्ड ऑफिसर है। CBI national spot exchange limited में इरेगुलरिटी से रिलेटेड एक मामले की जांच कर रही थी, जहां पर याचिकाकर्ता उपभोक्ता मामलों के विभाग में उप सचिव के रूप में कार्यरत था। याचिकाकर्ता के खिलाफ एक कारण बताओ नोटिस जारी किया गया था, जिसमें यह कहा गया था कि याचिकाकर्ता ने कमोडिटी स्पॉट एक्सचेंजों के कामकाज की देखरेख के लिए एक नामित एक्सचेंज के रूप में फॉरवर्ड मार्केट्स कमीशन की नियुक्ति की सुविधा देकर लापरवाही से काम किया है। जिसके बाद याचिकाकर्ता ने सूचना का अधिकार अधिनियम 2005 के तहत एक आवेदन दायर किया, जिसमें कि CBI रिपोर्ट की RTI मांगी गई थी। लेकिन याचिकाकर्ता के द्वारा मांगी गई जानकारी को सीपीआईओ ने इस आधार पर नामंजूर कर दिया कि RTI अधिनियम के सेक्शन 8 क्लॉज 1 एच के तहत ये छूट के दायरे में है। सूचना ना पाने से नाराज होकर याचिकाकर्ता ने पहली अपील दायर की, जिसे खारिज कर दिया गया और ये कहा गया कि उसके द्वारा मांगी गई सूचना RTI के सेक्शन 8 क्लॉज 1 एच के तहत छूट के दायरे में आती है। हाई कोर्ट ने कहा कि याचिकाकर्ता जो जानकारी मांग रहा है उससे बड़े पैमाने पर धोखाधड़ी से जुड़ी CBI द्वारा की जा रही जांच में बाधा आएगी, जिसमें कई आरोपी भी शामिल हैं। RTI एक्ट के सेक्शन 8 क्लॉज एच में इस तरह की जानकारी नहीं देने की बात की गई है, जो कि CBI की ऐसी रिपोर्ट से रिलेटेड है जिसमें बहुत सारे आरोपियों का नाम है और अगर CBI आगे इसमें जांच करेगी तो उनकी जांच में रुकावटें आ सकती हैं। लेकिन याचिकाकर्ता ने अपने जवाब में कहा कि उसने जो भी जानकारी मांगी है उसकी जांच पूरी हो चुकी है और उसमें चार्जशीट भी दायर की जा चुकी है। ऐसे मामलों में कोर्ट ने ये माना कि जो जानकारी चार्जशीट में शामिल है, जो जानकारी चार्जशीट में शामिल है तो ऐसी जानकारी को कोर्ट के द्वारा तीसरी पार्टी के सामने खुलासा किया जा सकता है जो मामले में आरोपी नहीं है, क्योंकि उन मामलों में पहले ही जांच खत्म हो चुकी है। लेकिन अभी जिन मामलों में जांच चल रही है उनके रिलेशन में किसी भी तरह की RTI नहीं लगाई जा सकती। तो इस तरह से हाई कोर्ट ने याचिकाकर्ता की अपील को खारिज कर दिया। judgement की PDF कॉपी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो इन्फॉर्मेटिव है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।